तो UPSC की वेबसाइट पे upsc.gov.in पे UPSC का जो सिविल सर्विसेज एग्जाम है 2020 उसके Cut-Off Marks आ चुके हैं, प्रीलिम्स, मेंस और जो फाइनल मेरिट लिस्ट है उसके क्या Cut-Off Marks हैं वो UPSC की वेबसाइट पे आ चुके हैं। उसके ऊपर ये video रहेगा जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि कितने Cut-Off Marks है किस कैटेगरी में और 2021 और 22 के लिए आप लोग जो तैयारी कर रहे हो उसमें आपकी क्या डायरेक्शन रहनी चाहिए। Unacademy में सब्सक्राइब करने के लिए use the referral code MUDITGUPTA discount के लिए 169 प्लस Selection हुआ Unacademy से इस बार। AIR 2 was from Unacademy and other rankers as well. So काफी लोगों ने क्रैक करा Unacademy से and it's now your turn to crack it. So do join Unacademy using the referral code. 29 September से नए बैचेस शुरू हो रहे हैं इंग्लिश हिंदी बाइलिंगुअल में। एक साल दो साल के बैचेस साथ के साथ हर संडे 11 बजे कॉम्बैट होता है हमारा gamified वर्जन और बेस्ट नोट्स अवेलेबल है इंग्लिश और हिंदी में। Let's crack it. अगर हम Cut-Off की बात करते हैं तो सबसे पहले प्रीलिम्स की Cut-Off आप देखिए बहुत सरप्राइजिंग रही है। 92.51 Marks रहे हैं जनरल कैटेगरी के लिए, मतलब कि one of the lowest Cut-Off रही है। यहां से क्लियर कट सिग्नल ये मिलता है कि अगर पेपर मुश्किल है तो वो सबके लिए मुश्किल है। मेरे को अच्छे से याद है पिछली बार 2020 का प्रीलिम्स हुआ, एग्जाम हॉल से कैंडिडेट्स निकलते हैं काफी ज्यादा परेशान थे कि सर पेपर अच्छा नहीं हुआ, बहुत मुश्किल था और बाकी सारी चीजें। लेकिन वो ये भूल गए कि अगर मुश्किल है तो वो सभी के लिए मुश्किल है, इसीलिए Cut-Off भी इस बार 92.51 गई है। अगर मैं इस Cut-Off को 2019 के Cut-Off से मैच करता हूं, 2019 में जो Cut-Off था वो 98 Marks था। तो आप ये देखिए साढ़े पांच नंबर से इस बार Cut-Off कम हो गया, which is a very huge margin. साढ़े पांच नंबर से Cut-Off कम हुआ इस बार क्योंकि पेपर मुश्किल था। साइंस एंड टेक में काफी मुश्किल क्वेश्चंस आए थे। इसके अलावा ancient history, modern history, medieval history and art and culture से and environment ecology science tech से थोड़े से अनकन्वेंशनल क्वेश्चंस थे। पॉलिटी इकोनॉमी थोड़े आसान थे बट ओवरऑल पेपर थोड़ा सा अनकन्वेंशनल था, जिसकी वजह से आप यहां पे देखिए Cut-Off पे रिफ्लेक्शन दिख रहा है। इसके अलावा EWS सेक्शन में जो Cut-Off था वो 77.55 Marks था, ओबीसी में 89 Marks, एससी कैटेगरी में 74.84 एंड एसटी कैटेगरी में 68 Marks पे जो था वो Cut-Off था। पीपल विद डिसेबिलिटीज के Cut-Off यहां पे मेंशन है कैटेगरी 1 से 5 तक। इसके अलावा बात करते हैं मेंस की कि अगर आपको मेंस क्वालिफाई करना है, यहां पे मेंस में जो Marks कैलकुलेट हुए हैं वो 7 पेपर के कैलकुलेट हुए हैं। 7 पेपर मतलब जीएस पेपर 1, 2, 3, 4, दो पेपर OPTIONAL के और एक एसए का पेपर। सारे पेपर 250 Marks के होते हैं। उसमें से अगर आपके 736 Marks बन रहे हैं तो अप्रोक्सीमेटली आपका मेंस क्लियर हो जाएगा और आपको इंटरव्यू कॉल आ जाएगा। मतलब कि हर पेपर में ऑन एन एवरेज आपको सिर्फ और सिर्फ 105 नंबर स्कोर करने हैं। मतलब कि इस बार अगर हम मेंस का पेपर देखें तो वो भी थोड़ा अनकन्वेंशनल था। पॉलिटी, इकोनॉमी और बाकी सब्जेक्ट्स में थोड़े से अनकन्वेंशनल और मुश्किल क्वेश्चंस पूछे गए, जिसकी वजह से Cut-Off कंपैरेटिवली कम गया। पिछली बार 2019 का मेंस उसका Cut-Off था 751, लेकिन इस बार 2020 के मेंस का जो Cut-Off है वो 736 है। 7 पेपर होते हैं तो ऑन एन एवरेज अगर आप 105 नंबर स्कोर कर रहे हो तो आपका मेंस क्लियर होगा।
इसका मतलब यह है कि 105 से जितना ऊपर जाते रहोगे हर पेपर में रैंक इंप्रूव होती रहेगी और 120, 130 क्रॉस करोगे तो डबल डिजिट सिंगल डिजिट की तरफ आगे बढ़ने लगोगे। तो कहने का मतलब है मिनिमम 105 नंबर तो चाहिए ही चाहिए थे इस बार, लेकिन इसके आगे जितना लाओगे रैंक इंप्रूव होती रहेगी। सिमिलरली EWS कैटेगरी में जो मेंस का Cut-Off था 687, ओबीसी में 698, एससी में 680 और एसटी में 682 मार्क्स, पीडब्ल्यूडी में 648, 699, 425 एंड 300 रिस्पेक्टिवली। राइट, अगर बात करें इंटरव्यू की, आप ये देखिए कि मेंस में कम से कम आपको चाहिए 736 मार्क्स और इंटरव्यू में कम से कम आपको चाहिए 208 मार्क्स। क्यों? 736 प्लस 208 तो आपको मिलेगा 944। मतलब कि इंटरव्यू जो कि 275 मार्क्स का होता है उसमें से आपको 208 नंबर चाहिए थे मिनिमम। यहां पे देखो जो ये फाइनल Cut-Off आई है ये मेंस और इंटरव्यू कंबाइन करके आई है। कहने का मतलब है अगर आप मेंस का स्कोर बढ़ाते रहोगे, 750 ले आओगे, 800 ले आओगे, 825 ले आओगे, तो उसी प्रपोर्शन में आपके इंटरव्यू के मार्क्स यहां पे कम होते रहेंगे। कहने का मतलब है कि मेंस और इंटरव्यू मिला के आपको 944 मार्क्स चाहिए थे। मतलब कि जिस कैंडिडेट के 736 मार्क्स आए हैं उनको इंटरव्यू में काफी अच्छा स्कोर करना पड़ा होगा, 208 नंबर स्कोर करने पड़े होंगे, तभी जाके उनका 944 का Cut-Off मार्क क्लियर हुआ होगा। तो इंटरव्यू काफी हाई स्कोरिंग रहा अगर हम डेटा को एनालाइज करें। अगर आपका मेंस का स्कोर अच्छा है तो इंटरव्यू में थोड़ा बहुत लीवे चलता है। सो, यहां से अपने को यह समझ आता है कि अगर पेपर मुश्किल है, चाहे वो प्री हो या मेंस हो, Cut-Off कम जाएगा। सभी के लिए मुश्किल होता है तो इसलिए Cut-Off कम जाएगा। यहां से आपको यह समझना है कि स्टैंडर्ड सोर्सेस पढ़ते रहिए। 92 प्रीलिम्स की Cut-Off का मतलब है कि अगर आप सिर्फ और सिर्फ 46 क्वेश्चन सही करके आ रहे हो, 46 से 47 क्वेश्चन सही करके आ रहे हो, तो प्रीलिम्स आपका निकलेगा। ऑफकोर्स एक्यूरेसी 100% है, तो मैं ये नहीं बोल रहा कि 100% एक्यूरेसी आप शो करो प्रीलिम्स में, वो ह्यूमनली पॉसिबल ही नहीं है। कहने का मतलब है कैंडिडेट जो है बात करते हैं कि सर 80 क्वेश्चंस करने हैं या 90 करने हैं, प्रीलिम्स में अटेम्प्ट कितने करने हैं, यहां पे आप मेरी बात का मतलब समझिए। मैं बस ये कहना चाह रहा हूं कि आप ये 80-90 अटेम्प्ट के पीछे मत भागिए। अगर आप हाई एक्यूरेसी के साथ कम नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट कर रहे हो तो भी आपका बहुत स्ट्रॉन्ग चांस यहां पे बनता है, क्योंकि Cut-Off सिर्फ 92 मार्क्स गया था जो कि 47 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आसानी से निकल सकता है अगर एक्यूरेसी 100% है। ऑफकोर्स प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है, मैं सिर्फ आपके लिए एक पर्सपेक्टिव बता रहा हूं यहां पे, राइट। तैयारी करते रहिए, स्टैंडर्ड सोर्सेस पढ़ते रहिए, बाकी इसके आगे जो भी UPSC नोटिफिकेशन आएगा उस पर वीडियो बन जाएगा। Keep preparing and let's crack it using the referral code Mudit Gupta. Unacademy से 169 प्लस Selection इस बार।